हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी YouTube चैनल में। आज हम बात करेंगे फ्लाइट में ज़्यादातर क्रू मेंबर महिलाएं ही क्यों होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। क्या कभी आपने किसी फ्लाइट में सफ़र किया है? अगर नहीं तो फिल्म या ब्लॉग में किसी को सफ़र करते हुए ज़रूर देखा होगा। इस दौरान आपने एक बात ज़रूर नोटिस की होगी कि यात्रियों की मदद के लिए ज़्यादातर महिला स्टाफ ही होती हैं। तो सवाल उठता है कि आखिर ऐसा क्यों होता है, महिलाओं को पुरुषों की अपेक्षा फ्लाइट स्टाफ में ज़्यादा वरीयता क्यों दी जाती है? आप में से कई लोग ये सोच रहे होंगे कि इसका कारण खूबसूरती है, पर ऐसा नहीं, इसके पीछे का कारण कुछ और है। आइए जानते हैं। यह एक बहुत ही बड़ा साइकोलॉजिकल फैक्ट है कि कई लोग पुरुषों की बजाय महिलाओं की बातों को ज़्यादा ध्यान से सुनते हैं और सुनते ही नहीं हैं बल्कि उनकी बातों पर अमल भी करते हैं। फ्लाइट में सेफ्टी गाइडलाइंस और ज़रूरी दिशा निर्देशों का पालन करना ज़रूरी होता है, इसलिए फ्लाइट में ज़्यादातर एयर होस्टेस ही इन सब बातों का ऐलान करती हैं। फ्लाइट स्टाफ में महिलाओं को ज़्यादातर चुने जाने की एक बड़ी वजह यह भी है कि उनका चरित्र पुरुषों की अपेक्षा ज़्यादा कोमल, उदार और विनम्र होता है। उनके इसी उदार चरित्र के चलते यात्रियों के मन में फ्लाइट कंपनी के प्रति एक सकारात्मक छवि बनती है। एक मान्यता है कि पुरुषों की अपेक्षा महिलाएं प्रबंधन को संभालने में अधिक सक्षम होती हैं। वो किसी भी बात को ध्यानपूर्वक सुनती हैं और उस पर अमल भी करती हैं। इन्हीं कारणों के चलते फ्लाइट क्रू में पुरुषों की बजाय महिलाओं को ज़्यादा शामिल किया जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ज़्यादातर विमान कंपनियां उन्हीं हालातों में पुरुषों को फ्लाइट अटेंडेंट के रूप में चुनती हैं जब ज़्यादा बल और मेहनत का काम होता है। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में।